नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Current Affairs Booster के SEASON 4 सेशन नंबर 13 में। कैसे हैं आप? तो भैया जरा फिर से कंफर्म कर दो, आप में से कितने लोगों ने अभी तक के सारे सेशन बढ़िया देख लिए, रिवाइज कर लिए, पीडीएफ डाउनलोड कर ली, क्विजेस सॉल्व कर ली, साइट विजिट कर ली, सब कर लिया? एक बार कंफर्म करो और सेशन को लाइक और शेयर कर लो। और फटाफट प्यारे दोस्तों आप अपने साथियों को भी हमारे चैनल के साथ जोड़ दीजिए। तो शुरू करते हैं सेशन नंबर 13। सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण घोषणा, बहुत ही जबरदस्त खुशखबरी आप सबके लिए, आप ही के डिमांड पर ECONOMY CRACKER का हमारा कोर्स लॉन्च कर दिया गया है। अगर इकोनॉमी में आपको जरा सी भी दिक्कत है, so this course is the final solution that you need. प्यारे दोस्तों, हमारी पहली बैच 8 फरवरी 2021 से शुरू होगी। This ECONOMY CRACKER is a crash course for rapid learning. बहुत प्यारा मैंने इसको डिजाइन किया है। 36 क्लासेस इसमें होंगी एक एक घंटे की। ये हम एक महीने में कंप्लीट करेंगे और आप टोटल 6 महीने तक उस कोर्स को एक्सेस करके उसको रिपीट 2-3 बार देख सकते हैं। इसमें हम सिविल सर्विसेज को टारगेट कर रहे हैं, प्रीलिम्स का, मेंस का, इंटरव्यू लेवल का सब पढ़ा देंगे, इकोनॉमी से जुड़ा हुआ। और MBAs, वर्किंग एग्जीक्यूटिव्स और कॉलेज स्टूडेंट जिनको जीरो से भी अगर इकोनॉमी सीखनी है, सारे टॉपिक सीखने हैं, तो एक बहुत ही प्यारे ढंग से डिजाइन किए हुए 36 घंटे के इस कोर्स को आप बिल्कुल मिस नहीं कर सकते। माय डियर स्टूडेंट्स, इसमें हम बेसिक से एडवांस तक जाएँगे, इजी लैंग्वेज होगी, इंग्लिश हिंदी में पैरेलल पढ़ाई होगी। हर क्लास का मैं आपको लाइव क्लास होगी, उसमें आप सवाल वगैरह भी कर सकते हैं चैट के थ्रू, पोल्स होंगी, क्विजेस होंगी। Once the class would be completed, आपको पीडीएफ जारी किए जाएँगे। उन पीडीएफ्स में हिंदी कंटेंट भी इंग्लिश के साथ साथ मिलेगा, पूरा का पूरा बाइलिंगुअल। तो आगे बढ़िए और ये सारा इसका कंटेंट है, आप देख सकते हैं ए टू जेड में सब कुछ कवर कर लूँगा। मतलब हमारा जो पंच लाइन है इस कोर्स के लिए, learn and be confident with economy like a boss, ये हम करके दिखाएँगे। तो ये एक ऐसा इन्वेस्टमेंट है जो आपको मिस नहीं करना है। अभी के अभी साइट पर जाइए PT education dot com पे कोर्सेज सेक्शन में, या ये शॉर्ट लिंक यूज कीजिए, नीचे कमेंट्स में दी है, और आज के आज एनरोल कर लीजिए। तो भाई कितने लोग एनरोल कर रहे हैं जल्दी हमें बताइए। पहली बैच शुरू हो रही है 8 फरवरी से और उसके बाद हम आने वाले महीनों में भी लाएँगे, लेकिन पहली बैच जो हमारी 8 फेब से हो रही है उसे आप बिल्कुल मिस ना करें। आई होप आपको कोर्स की जानकारी मिल गई और आप आज के आज जाकर साइट देखेंगे और कोर्स की जानकारी पूरी पूरी लेंगे।
जो और ज्यादा सिंसियर स्टूडेंट्स हैं और जबरदस्त पढ़ाई करना चाहते हैं, आपके लिए मेरे पास ECONOMY CRACKER COMBO course है। इस कॉम्बो कोर्स में मैं आपको चार Courses एक साथ दे रहा हूं इंट्रोडक्टरी प्राइस पर। ECONOMY CRACKER तो पूरा का पूरा है ही इसमें, जो मैंने अभी आपको बताया। Power of 10 का हमारा कॉम्प्रिहेंसिव एडिटोरियल प्रोग्राम छह महीने का एक्सेस दे देंगे। CA Booster Premium का, जिसमें आपको हफ्ते में पांच बार, महीने में बीस बार तगड़े सेशन मिलते हैं, ये आपको छह महीने का एक्सेस मिलेगा। और हमारा पूरा का पूरा ENGLISH CRACKER course एक सौ सेशंस का, पौने दो घंटे के सेशंस हैं, आपको छह महीने का एक्सेस मिलेगा। ये चारों एज अ कॉम्बिनेशन आठ फरवरी से आप एक्सेस कर लीजिए। तो दोस्तों, इसकी भी पूरी जानकारी साइट पर है और इसकी भी शॉर्ट लिंक मैंने दी हुई है कमेंट्स में, तो इसकी भी जानकारी ले लो। और बिल्कुल भी अच्छे डिसीजंस में देरी नहीं होनी चाहिए। करके दिखाएंगे कि स्पिरिट के साथ ये चारों Courses आप पढ़ सकते हैं। और अगर चारों नहीं पढ़ना चाहते, देयर इज नो प्रॉब्लम, आप सिर्फ ECONOMY CRACKER कीजिए। हर स्टूडेंट को जो सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहा है किसी भी लेवल पर, इंग्लिश या हिंदी मीडियम में, या MBA एंट्रेंस की तैयारी, या कोई भी वर्किंग प्रोफेशनल जो ऐसे कॉन्सेप्ट्स में कच्चा खा जाता है इकोनॉमी के, फाइनेंस के, मॉनेटरी फिस्कल पॉलिसीज के वगैरह, this is your one stop solution. Go ahead, enroll right now, and you will make the most of your time, energy, effort and investment. I wish you all the best. प्यारे दोस्तों, आज का काम शुरू करते हैं। हमने पिछली क्लास में यहां पर जब आपको बोला था कि अगली क्लास में कवर करेंगे, वो समय आ गया है। तो कुछ खबर ऐसी आई कि भाई नॉर्वे में कुछ लोगों की मौतें हो गई वैक्सीनेशन के बाद। अब ये कोई बहुत ही अनयूजुअल सी बात तो है नहीं, ऐसा होता है, मतलब अलग-अलग समय वैक्सीनेशन के एडवर्स इफेक्ट आएंगे, ये बात तो खैर सभी लोगों को पता होती है, डॉक्टरों को भी पता होती है, हेल्थ वर्कर्स को भी पता होती है। सो माय डियर स्टूडेंट्स, जो post vaccination deaths in Norway हुई है उसके बारे में अभी तक क्या पता है? फाइजर बायोएनटेक की वैक्सीन यहां यूज हुई। आपको पता ही है बायोएनटेक जर्मन स्टार्टअप था, फाइजर अमेरिका की ग्लोबल जायंट कंपनी है। नॉर्वे वालों ने केवल केवल फाइजर बायोएनटेक की ही वैक्सीन यूज की है। जितने भी लोगों की दुखद मृत्यु हुई है वो सारे के सारे काफी वृद्ध जन थे, they were very old people, senior citizens, और उन सब पे फाइजर बायोएनटेक ही लगा था। हालांकि सरकार ये कह रही है डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, सरकार यानी भारत सरकार नहीं, नॉर्वे की सरकार, क्योंकि they were the frailest of the frail, यानी सबसे ज्यादा बूढ़े थे, तो सिस्टम में थोड़ा भी केमिकल चेंज आने पर शायद सिस्टम झेल ही नहीं पाता है शरीर का उनका, और मास वैक्सीनेशन में ऐसा होता है। भारत में भी एडवर्स इवेंट्स हो रहे हैं, वो एक्सपेक्टेड है, मतलब उसमें कोई ऐसा टेंशन नहीं है, स्टैटिस्टिकली ये होता है, ये सभी को पता है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ कोविड वैक्सीन की ड्राइव में हो रहा है। अरे भाई, भारत ने सत्तर सालों में आप जानते ही हैं कितने बड़े बड़े वैक्सीनेशन ड्राइव भारत में सफलतापूर्वक हुए हैं।
और उनमें कहीं ना कहीं एडवर्स इवेंट्स तो होते ही थे। तो ये नॉर्वे का जो फर्स्ट हैंड आया है, it has not cast any shadow of doubt on the Pfizer BioNTech vaccine. अब ये एमआरएनए वैक्सीन की पूरी कहानी मैंने इस सीरीज की शुरुआत में आपको बता दी थी। जनवरी में मैं टोटल 20 सेशन देने के लिए कमिटेड हूं। आज 13वां सेशन है, इसके बाद 7 और पूरे करा दूंगा 31 जनवरी तक। फिर फरवरी में सीजन चाहिए कि नहीं भैया बता दो। हाँ सीजन चाहिए तो आके ECONOMY CRACKER में एनरोल कर लो तुम, हाँ तभी अगला सीजन आएगा भैया, बता रहे हैं। अरे सर ऐसे कैसे? ऐसे ही। So my dear students, corona virus का जो पूरा जीनोम है उसमें खतरनाक चीज है उसका स्पाइक प्रोटीन, जो हमारे सेल्स के AC2 रिसेप्टर में चिपक जाता है और ये इतना जबरदस्त चिपकता है कि उसको एंट्री दे देता है आरएनए को अंदर, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम 2 के साथ में चिपकता है। अब हमने वही mRNA sequence, messenger RNA sequence निकाला जो स्पाइक प्रोटीन बनाएगा और हमारे सेल्स को प्रोटीन ही आदेश देते हैं क्या करना है क्या नहीं करना, और फिर वो आदेश खत्म भी हो जाते हैं। ये कांस्टेंट प्रोसेस होती है शरीर के ट्रिलियंस ऑफ सेल्स में, प्रोटीन बनते ही वैसे हैं। उसको एमआरएनए को लिपिड में डाल के वैक्सीन बना के शरीर में डाल दिया जाता है, हमारे सेल में वो जाता है, स्पाइक प्रोटीन बनते हैं तो हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। और जब असल में कोविड का वायरस आएगा तो ये बॉडी में इम्यून फोटोग्राफ मौजूद है, मेमोरी मौजूद है और वो लड़ेगा। यह है क्रांतिकारी टेक्नोलॉजी एमआरएनए की। समझ में आ गया? परीक्षा में 100% पूछी जाएगी। तो मेरा आज का पहला सवाल नोट करें, explain in brief the operational mechanism of the mRNA vaccines. और ये क्रांतिकारी क्यों है बताइएगा। तो दोस्तों ये हैं 5 नॉर्डिक देश, जैसा कि आप देख सकते हैं बेहद ठंडे प्रदेश हैं। अब नॉर्वे की तो बात बड़ी अनोखी इसलिए भी है क्योंकि नॉर्वे के पास दुनिया का सबसे बड़ा सोवरेन वेल्थ फंड है, संप्रभु संपत्ति फंड जिसको कहते हैं, जो उन्होंने तेल और गैस बेच बेच के बनाया है। ये रहा नॉर्वे और ये नॉर्वेजियन सी, यहां से इतना तेल निकाला और इतना बेचा, 1000 अरब डॉलर का इनके पास सोवरेन वेल्थ फंड है भैया आज की तारीख में। और अब उन्होंने ऑयल में इन्वेस्टमेंट कम कर दिया। तो ये है 5 नॉर्डिक कंट्रियां। इनमें से मैं किसको हटा दूं तो ये स्कैंडिनेवियन हो जाएंगी, जरा मुझे जल्दी से बताइए कमेंट थ्रेड में। प्यारे दोस्तों, स्कैंडिनेवियन, नॉर्डिक और बाल्टिक एक बार आपको फाइनली बता ही देता हूं, तो ये चार्ट से आपको समझ में आ जाएगा। जब हम बात करते हैं बाल्टिक कंट्रीज की तो ये तीन हो गई, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, जो सब पहले रशियन एम्पायर का हिस्सा थी और रूस से इनके रिश्ते हमेशा ही खराब चलते हैं। एस्टोनिया साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में दुनिया का टॉप नेशन माना जाता है। जरा सा देश है लेकिन साइबर सिक्योरिटी में इतना आगे है कि पूछो मत। कई बार खतरे से जूझते जूझते ही आदमी आगे निकलता है, अगर खतरे नहीं हो तो आदमी जूझना ही नहीं सीख पाता। तो आप भैया ऐसा है, लाइफ में एडवर्सिटीज आए और आप उससे जूझते जूझते आगे बढ़ो तो निराश नहीं होना है, समझ गए। एस्टोनिया को याद कर लेना और ये बोलना एस्टोनिया की कसम मैं हारने वाला नहीं हूं, क्या बात है।
My dear students, Nordic countries की अगर आप बात करते हैं और स्कैंडिनेवियन एंड नॉर्डिक की बात करते हैं तो वो भी आपके सामने है सारी की सारी। तो नॉर्डिक के अंदर आपके पास आइसलैंड भी आ जाएगा, फिनलैंड भी आ जाएगा और बाकी के तीनों स्कैंडिनेवियन। तो ये एक चार्ट है जो आपको सिर्फ एक डिफरेंस बताता है। लक्ष्य सोमानी रतलाम से जुड़े हैं, थैंक यू लक्ष्य। ये चश्मा तो बेटा तुमने बहुत है खूबसूरत पहन रखा है, ये हमको कुरियर कर दो बेटा, अब हम क्लास में यही चश्मा पहन के एक दिन आएंगे। तो लक्ष्य ने बड़ा प्यारा testimonial लिखा है, गॉड ब्लेस यू। आपके ये प्यार भरे testimonials आते हैं, टीम का बड़ा हौसला अफजाई हो जाती है। तो सभी बच्चे लिखते चले, लिंक हमने कमेंट्स में दी हुई है, आपके testimonial से काफी फर्क पड़ता है। Thank you Lakshya, God bless you बेटा। Deaths and self immolation draw scrutiny on the Chinese tech giants. देखिए चीन में मैं आपको दो चीजें बता दूं। 1979 से देंग शियाओपिंग ने जब से चीन को पूरी तरह से एक इंडस्ट्रियल सुपर पावर में कन्वर्ट किया, चाइना में पांच जनरेशंस ऑफ लीडरशिप हुई हैं अभी तक, मालूम है ना आपको। पांच जनरेशंस ऑफ लीडरशिप जो चाइना की रही हैं, माओ जेडोंग से लेकर देंग शियाओपिंग से लेकर जियांग जेमिन से लेकर हू जिंताओ से लेकर शी जिनपिंग तक, इन पांचों का अपना अपना एक अंदाज है बयां रहा है भैया काम करने का। जब देंग शियाओपिंग थे, अलग अलग प्रोनाउंसिएशंस हो सकते हैं, तो उन्होंने जो सब औद्योगिकरण शुरू किया बहुत चतुराई से, सोच समझ के, जबकि कम्युनिस्ट देश के अथॉरिटेरियन नेता थे, डंडे के जोर पे भी कर सकते थे, लेकिन उनको यह पता था कि अर्थव्यवस्था में कुछ भी करना है प्यार मोहब्बत से करेंगे और लोगों के दिमाग का इस्तेमाल करके करेंगे और लोगों को आपस में कॉम्पीट करा के कराएंगे तो बेस्ट चीजें बाहर आएंगी। और चाइना ने वही मॉडल किया। ये बहुत कम लोगों को पता है बात है कि वहां के प्रोविंशियल कम्युनिस्ट गवर्नमेंट्स के बीच में देंग शियाओपिंग ने बहुत कॉम्पिटिशन करवाई थी और बेस्ट लोग आगे आते थे, और फिर कोस्टल में स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स लगा के क्रांति आ गई पूरी और चाइना बहुत तेजी से आगे निकल गया। दोस्तों उस वक्त जो इंडस्ट्रियल इंजन देंग शियाओपिंग ने बनाया था, मैं आ रहा हूं इस खबर पे, इसका बैकग्राउंड बता दूं ना आपको फटाफट। तो ये बैकग्राउंड जो मैं बताता हूं, इतिहास के सारे डॉट्स जोड़ता हूं, आपको इधर उधर की बहुत सी बातें बताता हूं, आपको मजा आता है कि नहीं? नहीं तो देखो यार, हम तो है ना सीधी सीधी बात भी कर सकते हैं कि भैया इस खबर में ये पांच बातें याद रखो, लेकिन उसमें क्या है वो बड़ा सुपरफिशियल होता है। आपको मेरे एक्सपीरियंस का फायदा भी तो मिले, तो मैं थोड़ा गहराई में कूद जाता हूं भैया, बुरा लगे तो मुझे माफ करना यार। So my dear students, Deng Xiaoping के समय इंडस्ट्रियल इंजन जो बना उसको चलाने वाले कौन थे? ग्रामीण चीन से आए करोड़ों लोग। So the rural Chinese would come to the urban factories and contribute to the manufacturing there. ये ग्रामीण लोगों का एक्सप्लॉइटेशन इस सेंस में होता था कि शहरों में रहने की आजादी नहीं थी, वहां के लिए स्पेशल परमिट लेके आप आते थे, हुकोऊ परमिट, और आपको वापस जाना पड़ता था, बच्चों को वहां के स्कूल में एडमिशन नहीं, मतलब बहुत कुछ ऐसे करोड़ों रूरल चाइनीज की तो कहानी कभी सामने आई नहीं। समझ में आया? तो मेरा अगला क्वेश्चन नोट करें, comment on the hukou permit system of China. वो अपने आप में कहानी है पूरी एक।
अब हम आज की बात पर आते हैं। ये तो बात थी 1979 से, लेकिन आज क्या हो रहा है? अभी की लेटेस्ट खबर यह है कि चाइना के जो बड़े बड़े टेक्नोलॉजी जायंट्स हैं, रिटेल जायंट्स हैं, उनके जो लाखों डिलीवरी वर्कर्स हैं उन पर इतना काम का दबाव है और सैलरी और इंसेंटिव स्ट्रक्चर ऐसे बना के दिए गए हैं कि लेबर लॉज होने के बावजूद, कम्युनिस्ट देश होने के बावजूद वहाँ पर कई लोग सुसाइड कर रहे हैं, क्योंकि काम के आवर्स, काम के घंटे इतने ज्यादा हो जाते हैं, दबाव इतना बढ़ जाता है कि लोग सुसाइड कर रहे हैं। लेबर लॉज हैं लेकिन उनको कम्युनिस्ट सरकार लागू ही नहीं करती। मतलब क्या विडंबना है, आप देखिए। और extended working hours are very common. अब ये आप बहुत अच्छे से नोट कर लें, इसी को चीन में जैक मा ने पिछले साल इस पे बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी खड़ी कर दी थी। 996 culture, work from 9 AM to 9 PM 6 days a week is what the Chinese say, और that is leading to a lot of pressure on these folks and many of them are committing suicide. तो अब इसके ऊपर एक ग्लेयर आई है दुनिया की और खुद चाइना की। Not that China को इससे कोई फर्क पड़ेगा, लेकिन फिर भी मैंने सोचा आपको एक खबर में बता दूँ। तो मेरा अगला सवाल नोट करें, comment on the 996 culture of working in China. अभी तक की खबरें सब समझ में आ गई, कोई टेंशन तो नहीं, चीजें क्लियर होती जा रही हैं। तो दोस्तों, भारत में अभी पोस्ट पैंडेमिक क्या चल रहा है अब हम देखेंगे अगले 5 मिनट में। क्या हो रहा है कि ये कोविड की, पैंडेमिक की इतनी खबरें आ रही हैं, मैं कोशिश कर रहा हूं कि सबसे ज्यादा वैल्यू एडिशन और नई-नई बातें आपको बताऊं। सेम बातें रोज बताने में कोई मतलब भी थोड़ा नहीं होगा। अब ये हमारा more people are going to work this year, जो लेटेस्ट आया है वो कहता है कि कोविड का प्रभाव धीरे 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 लोगों के मनों से कम होने लग गया है और भारत के लोग बिल्कुल बिंदास होकर बाहर निकलने लग गए हैं। अब ये कैसे पता चल रहा है? कोई लोगों के सिर पे तो कैमरा लगे हुए नहीं है। होता क्या है दोस्तों, आप और हम 90% इंडियंस जो इंटरनेट पे हैं, 70 करोड़ आ गए इंटरनेट पे, हम सब गूगल तो यूज करते ही करते हैं भाई, ऐसी ही थोड़ी गूगल, अ, गैफैम का हिस्सा है। तो what is GAFAM and what is its strategic importance, मेरा अगला सवाल नोट कर लें। जितने भी वॉलंटियर्स क्वेश्चंस को कंपाइल कर रहे हैं, आप सबको बधाई भैया, आप समाज सेवा का काम कर रहे हो यार, गुरु, गुड। बाकी के बच्चे भी जरा जो लोग आंसर्स लिखते हैं, क्वेश्चंस कंपाइल करते हैं, उनके लिए प्यारी प्यारी बातें लिख दिया करो, उनके कमेंट्स को लाइक कर दिया करो, अच्छा लगेगा उनको। गूगल जो है ना, वो हम सबका लोकेशन डेटा एनोनिमसली ट्रैक करता है। आप समझ गए? आपका लोकेशन तो वो सीधे ही पकड़ लेता है ना, आप जब भी गूगल सर्च खोलते हो तो वो आपको बताया था ना, your approximate location is this, भले जीपीएस ऑन किया हो या नहीं। Even if you do not switch on your GPS, Google does your anonymized location data tracking, ये मालूम है ना। तो वो तो सब देख रहा है, और अगर जीपीएस ऑन है तो फिर तो बल्ले बल्ले ही हो गई आपकी, वो तो बारीकी से बता देगा ये पाँव यहाँ नहीं, थोड़ा पीछे ले ले 3 इंच, वो दिन ज्यादा दूर नहीं है। सो माय डियर स्टूडेंट्स, गूगल जो मोबिलिटी डेटा एनोनिमसली ट्रैक करके बताता है वो हमें इस रूप में दिखाई देता है। बहुत सी चीजें पता चल जाती हैं, भीड़ कितनी निकली, ऑफिस कितने गए, कितने आए, पोल्यूशन कितना बढ़ा, आ, रे, इंडियन रेलवेज का फ्रेट कितना बढ़ा, पावर जनरेशन, इसमें से कुछ कुछ गूगल से नहीं भी है। ये जो पैरामीटर्स हैं, इंडियन रेलवे का टोटल जितना भी माल ढुलाई का काम है, freight, number of office goers, अब ये गूगल सीधे ही बता देगा, limited traffic congestion, power generation बढ़ रहा है कम हो रहा है, क्योंकि कंजम्पशन होगा तो जनरेशन बढ़ेगा, Delhi emissions up, Mumbai emissions down, हर तरह से ट्रैकिंग करके फाइनल कंक्लूजन बिजनेस स्टैंडर्ड की खबर ने यह निकाला कि भारत में सितंबर 2020 में रोज एक लाख नए केसेस हो रहे थे, जनवरी में रोज केवल 15,000 केसेस, ऑफिशियल डेटा है। तो लोग अब ज्यादा हिम्मत के साथ बाहर निकल रहे हैं। हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा, लेकिन मास्क लगाना भूलना मत, नहीं तो कोई बचाने नहीं आएगा। ध्यान रखना, मास्क लगाते ही यू आर 90% सेफ, और आमने सामने दोनों ने मास्क लगाया है, यू आर 99% सेफ। ध्यान रखना, क्योंकि कोरोना वायरस के विरियन हवा में तो ट्रैवल करते नहीं है ना, वो तो एरोसॉल बन के ही आते हैं। I hope you are aware of that. Anyway, so my dear students, हमारी एक्टिविटी अब कोरोना के पहले वाले समय के यानी जनवरी 2020 का 88% हो गई है, और ये अलग-अलग इंडिकेटर्स हैं। तो इसका मतलब लोग बाहर निकल रहे हैं। तो एक बहुत अच्छा सवाल यहां पूछा जा सकता है कि फिर ये वर्क फ्रॉम होम क्या सिर्फ ये हवा हवाई था और ये खत्म हो गया? ये एक ऐसा सवाल है जिस पे अभी हम बहुत चिंतन इस साल करेंगे। हमारा अगला सवाल नोट कर लें, comment on the future of work from home. तो दोस्तों, ये दुनिया का पूरा का पूरा कोरोना का आज का स्टेटस अपडेट है। लगभग 9 करोड़ 56 लाख इन्फेक्शंस, 20 लाख से ज्यादा मौतें, जिसमें अमेरिका में अकेले में 4 लाख से ज्यादा मौतें। लेकिन मैं दाद देता हूं डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर्स की, अमेरिका में 4 लाख लोग कोरोना से मारे गए, लेकिन उनका ट्रंप के लिए प्यार, अरे मजाल की रत्ती भर कम हो जाए, क्या बात है भाई, क्या सपोर्टर्स हैं। और दोस्तों रिकवरीज इतनी हो गई, ये पहले दिन से पता था रिकवरी 90% तो होंगी होंगी, भारत में भी हैं, उससे ज्यादा ही हैं। और ये इसके काफी सारे अलग-अलग, ये पहला स्टेटमेंट मैं पढ़ के बता देता हूं। देखिए, the corona virus has exposed the catastrophic effects of ignoring long term risk such as pandemic and the economic and political consequences could cause more crisis for years to come according to World Economic Forum. बहुत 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 गंभीर चेतावनी। विश्व आर्थिक मंच, वही दावोस वाला, उसने चेतावनी जारी की है कि पिछले 20 सालों में दुनिया इंटीग्रेट तो हो गई, लेकिन हम पैंडेमिक को तो ऐसा मान के चलते थे कि का ए, ए, पैंडेमिक थोड़ी हो सकता है। लेकिन आज एक आदमी दिल्ली से न्यूयॉर्क 12 घंटे में 16 घंटे में पहुंच जाता है, साउथ अफ्रीका से साइबेरिया पहुंच जाता है 15 घंटे में, तो वायरस तो एक दिन से कम समय में सारी दुनिया में फैल रहे हैं। और ऐसा मानवता के 24 लाख साल के इतिहास में कभी हुआ ही नहीं। हमारे सबसे पहले एंसेस्टर्स होमो हैबिलिस अफ्रीका में उठे थे 24 लाख साल पहले। होमो सेपियंस की अस्तित्व 4 से 5 लाख साल का है। 24 लाख साल पृथ्वी के 450 करोड़ साल में कुछ नहीं है, इन माइक्रोब्स के 350 करोड़ साल में तो कुछ भी नहीं है। तो इनको तो एक नया पाथवे मिल गया है। ये चेतावनी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने दी है। आप समझे मेरी बात? तो मेरा अगला सवाल नोट करें, What is the warning issued by the World Economic Forum regarding future pandemics? देखिए, ये महामारी खत्म हुई, अरे पर वायरस के तो 16 लाख स्पीसीज आइडेंटिफाइड है ना, और उनमें से 8.5 लाख से ज्यादा तो खतरनाक भी हैं। तो दोस्तों अगला वायरस कभी भी आ सकता है। तो इंसान को एक तो नेचर में बहुत घुसने का काम करना नहीं, चीनी लोग चमगादड़ खाना छोड़ दो, और इंसान को खुद को रिस्ट्रिक्ट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि नेचर में जो स्टेबिलिटी है वायरसेस की, पैथोजेंस की, बैक्टीरिया की, फंगाई की, आप अंदर घुसते हैं, हिलाते हैं सिस्टम को, वो सारे निकल के <laughs> सोसाइटी में आ रहे हैं, फिर आप कहां जाओगे? ठीक है, आपको समझ में आ गया, सवाल भी नोट कर लिया। अब नासिम निकोलस तालेब वो जीनियस आदमी है जिसने किताब लिखी थी आज से 12-13 साल पहले, द ब्लैक स्वान। उस ब्लैक स्वान को उन्होंने यहां डिफाइन किया है। 2020 में पैंडेमिक आया, कई लोग कहने लग गए ब्लैक स्वान आ गया, ब्लैक स्वान आ गया। तालेब ने यह समझाया 2020 का pandemic was not a black swan, it was a white swan. Why? If as a policy maker you could not foresee that any day you will have a pandemic now because of the connectivity and the complete apathy of the political and health system toward the possibility of a pandemic, तो फिर तो आप मूर्ख हो, आपको पता ही नहीं कि पैंडेमिक आना, और हम तो पहले ही बोल चुके कभी भी आएगा। ये एक्सपेक्टेड इवेंट था, hence it's a white swan, it's not a black. आज भी बहुत सारे लोग आसानी से 2020 पैंडेमिक और it was a black swan event. It wasn't, it wasn't, it was a white swan. तो मेरा अगला सवाल नोट करें, Why does Taleb say that the 2020 pandemic was not a black swan event? बहुत अच्छा सवाल है, हाँ जरूर जरूर इस पे उत्तर लिखिएगा, और इनकी किताब है द ब्लैक स्वान, मौका मिले तो पढ़िएगा। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे हमारे यहां चल रहा वैक्सीनेशन का जो पूरा कार्यक्रम है, अच्छा चल रहा है, हालांकि उसमें कुछ कुछ गड्ढे दिख रहे हैं। ग्लोबल मीडिया क्या कहता है? यह है भैया फाइनेंशियल टाइम्स अखबार। फाइनेंशियल टाइम दुनिया के सारे टॉप जितने भी उद्योग धंधे के लोग हैं वो पढ़ते हैं, इसमें खबर आती है तो खबर बनती है। Suspicion and glitches blight India jab roll out. Jab मतलब वैक्सीन, रोल आउट यानी टीकाकरण कार्यक्रम, ब्लाइट यानी काली छाया डाल देना, सस्पिशन यानी भे, सस्पिशन यानी संदेह, और ग्लिचेस यानी गड़बड़े। समझ में आ गई हेडलाइन आपको? अब एक ही हेडलाइन में पूरी वोकेबलरी की क्लास मेरे को लेनी पड़ गई। ECONOMY CRACKER COMBO ज्वाइन कर लो, 6 महीने में आपको वो 4 COURSES मिलेंगे, आपकी लाइफ सेट हो जाएगी। एक बार करके देखो, और बहुत ही रीजनेबल प्राइस है, सारी फीस वगैरह बहुत रीजनेबल है, साइट पे जाके देख लेना। फटाफट एनरोल करो और अपने दोस्तों को भी लाओ, ऐसी लर्निंग कम्युनिटी बन रही है, मजा आ जाएगा आपको। और ECONOMY CRACKER पूरा पर्सनली मैं कंडक्ट करूंगा। माय डियर स्टूडेंट, क्या कहता है financial time?
वो कहता है कि जो कोवैक्सीन है भारत बायोटेक की, इसको लेके भारत में स्वयं डॉक्टर्स में, हेल्थ वर्कर्स में बहुत ज्यादा संदेह है, तो इसलिए कई लोगों ने वो लगवाया ही नहीं क्योंकि डेटा अवेलेबल नहीं था। भारत दुनिया में नंबर दो पर है अमेरिका के बाद, हालाँकि अब केसेस बहुत कम हो गए हैं। और भारत ने वैक्सीन राष्ट्रवाद की नीति अपनाई है कि जब हम पहले दो लाएँगे तो वो दोनों ही भारतीय होने चाहिए। हालाँकि कोविशील्ड बनी बाहर है और मैन्युफैक्चर भारत में हुई है, लेकिन भारत बायोटेक प्लस आईसीएमआर तो एक विशुद्ध स्वदेशी टीका, अब उसको बहुत जल्दी जल्दी ले आए। और इसको, ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये ग्लोबल मीडिया कह रहा है that India has followed a policy of vaccine nationalism which hasn't worked well because as we can see less than half the designated people turned up for vaccination. तो कई राज्यों में, बड़े-बड़े राज्यों में भी आधे आधे से कम लोग को वैक्सीन लगवाने आ रहे हैं। चॉइस दी नहीं जा रही है कि ये ले लो या तो कुछ भी नहीं, हटा सावन की घटा। सो माय डियर स्टूडेंट्स, इसे ग्लोबल मीडिया ने वैक्सीन नेशनलिज्म कहा है। मेरा अगला सवाल नोट करें, what do we mean by the term vaccine nationalism? आप इससे डिसएग्री कर सकते हैं, ये आपका डेमोक्रेटिक राइट है, ये अपना राइट एक्सरसाइज कर रहे हैं। लेकिन जब ग्लोबल मीडिया कुछ लिखता है, उसका एक ग्लोबल इंप्रेशन, इमेज, इन्वेस्टमेंट, सारी चीजों पर असर लॉन्ग रन में आता ही आता है। अब हम बात करते हैं डॉक्टर एला की, जो कि भारत बायोटेक के मालिक हैं। आज से दस दिन पहले आपने काफी जोश के साथ चार जनवरी को क्या कहा था, पंद्रह दिन पहले, इट इज 200% सेफ। देखिए, एक तो मैं जब कोई वैज्ञानिक इट इज 110% सेफ, 200% सेफ ऐसी बातें करता है तो मेरे को बड़ा डर लगता है। कोई भी वैज्ञानिक कभी भी सौ प्रतिशत से आगे न जाए, ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के प्रार्थना, क्योंकि परसेंटेज में सौ से ज्यादा हो नहीं सकता यार, as far as quality efficacy is concern. तब आपने ये कहा था, अब कल क्या कहा है, भाई देखो अगर तुमको ये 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 प्रॉब्लम्स हैं तो तुमको वैक्सीन मत लो। तो ये तो उन्हें यहां कहना चाहिए था, जब प्रेस मीट हुई थी तब ऐसा कोई डिस्क्लेमर आया ही नहीं। फिर आज कह रहे हैं कि तुम्हें अगर ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, तुम्हें हीमोफीलिया है, तुम ब्लड थिनर्स लेते हो क्योंकि हार्ट मरीज हो, तो तुम मत लेना कोवैक्सीन। तो ये तो कई लोग ले चुके हैं ऑलरेडी, ये डिस्क्लेमर पहले आने थे, ये उसके बाद आए। तो कहीं ना कहीं वैज्ञानिक प्रक्रियाओं का जो सम्मान शायद होना चाहिए उसमें हम थोड़े से ढीले पड़ गए हैं। दोस्तों, ये आज का लेटेस्ट डेटा है भारत सरकार की तरफ से, और सरकार ये बोल रही है कि भैया वैक्सीनेशन के बाद हल्के फुल्के प्रभाव तो आते हैं, और ये तो बिल्कुल सही है, दुनिया में कोई भी वैक्सीन आप लगाएँगे क्योंकि बॉडी लड़ना शुरू करती है ना, इम्यून सिस्टम, वैक्सीन ले ही इसलिए रहे हो। हमेशा ध्यान रखना, दवाइयां बीमारों को दी जाती हैं, वैक्सीन्स स्वस्थ लोगों को दिए जाते हैं। Medicines are always to cure those who have turned ill, vaccines are always given to healthy people to stop them from turning ill. ये बेसिक डिफरेंस क्लियर दिमाग में रखना बहुत ही फंडामेंटल बात है ये तो। तो दोस्तों अगला सवाल, distinguish at a fundamental level between a medicine and a vaccine. कई लोगों को नहीं पता होता, मैंने सोचा मैं बता दूँ, यानी तो कल को बोलोगे संदीप सर, संदीप सर तुमने तो बताया ही नहीं।
फाइनली शपथ ग्रहण समारोह हो गया और बंदूकों के साये में हुआ। एक बड़ा अविश्वसनीय सा दृश्य है वॉशिंगटन का। हजारों हजारों नेशनल गार्ड के सैनिक असॉल्ट राइफलें लेके खड़े हैं सब तरफ। पूरा वॉशिंगटन सेना की छावनी बन गया है। बीस पच्चीस हजार नेशनल गार्ड के ट्रूपर्स को एक एक को एफबीआई ने जांचा कि यही गोली नहीं मार दे कहीं पकड़ के किसी को, क्योंकि उनका भी रेडिकलाइजेशन हो चुका है कईयों का, उनमें से कईयों को हटाया गया। This is unthinkable. 2015 तक ये नहीं था दोस्तों, ये तो मानना ही पड़ेगा ना आपको। हालांकि इससे ट्रंप के सपोर्टर्स को रत्ती भर भी फर्क पड़ेगा, वैसा होना ही नहीं है, because once you are in that so then everything is fair game as we say, क्योंकि 6 जनवरी को भी वो लोग सही ही ठहरा रहे हैं ना, तो बात ही खत्म हो गई। सो माय डियर स्टूडेंट्स, बड़ी अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन के बीच में ट्रंप को फाइनली लिटरली धक्के देके निकाला गया। लिटरली मतलब वो तो आखिरी मोमेंट तक लग ही नहीं रहा था कि जाओ, ये भी मन में तो कईयों का था कि ये गया नहीं कल सुबह तो क्या करेंगे, उसकी भी तैयारी की होगी। फॉर्चुनेटली उन्होंने बोला मैं जा रहा हूं, और अब वो मैरागोला रिसोर्ट में ही रहेंगे। अपना बहुत बड़ा गोल्फ का जो उनका अड्डा है, बहुत शानदार गोल्फ भी खेलते हैं वो। और साथ ही साथ उन्होंने कहा है I wish you good luck, मतलब क्या हो गया, बाइडन के अच्छे दिन आने वाले हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, बाइडन एक बहुत ही गहरे अनुभव के साथ आए व्यक्ति हैं, 50 साल से अमेरिका की राजनीति में है। ट्रंप का पॉलिटिकल एक्सपीरियंस जीरो था जब वो प्रेसिडेंट बने थे। I hope you are aware of that fact. 2021 का बाइडन हैरिस इनॉग्रेशन अंततः हुआ। उम्मीदें बहुत हैं, लेकिन समाज बिल्कुल दो टुकड़ों में बढ़ गया अमेरिका का। देखिए, कोई भी सोसाइटी, कोई भी समाज, कोई भी देश जब दो टुकड़ों में बढ़ जाता है, इतना पोलराइज हो जाता है, तो it starts working against itself. कोई भी देश, कोई भी समाज टुकड़ों में बंटने के बाद आगे नहीं बढ़ सकता। आपको एक सर्टन मिनिमम सोशल हार्मनी चाहिए अगर आप चाहते हैं कि देश एक दिशा में बढ़े। बाइडन के लिए बहुत बड़ी समस्या होने वाली है, क्योंकि रिपब्लिकन्स और उससे भी ज्यादा वो करोड़ों लोग जो रिपब्लिकन सपोर्टर्स हैं एकदम डाई हार्ड, वो इनकी नीतियों को विफल करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। और मैं एक चीज आपको बता दूं, ये अब बाइडन हैरिस की प्रॉब्लम नहीं है, ये विश्व लोकतंत्र की प्रॉब्लम है। मेरा ऐसा मानना है कि अगले 10, 15, 20 साल विश्व लोकतंत्र के लिए बहुत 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 चुनौतीपूर्ण है, क्योंकि अभी पॉपुलिज्म और रेडिकलाइजेशन का पूरा फेज चल रहा है। ये समाप्त होगा, उसके बाद शायद कुछ शायद कभी समाप्ति नहीं हो। I don't know, we will wait and watch. तो मेरा अगला सवाल नोट करें, what are the inherent handicaps with which Biden Harris are starting their term? तो ये इनका इनॉग्रेशन का लोगो है। ये आज शाम की अलग-अलग मीडिया की जो खबरें थी ये सारी की सारी आपके सामने है, मैंने लगा दी। पीडीएफ आप डाउनलोड करके देख ही सकते हैं। और बहुत सारे इंडियन अमेरिकन्स को इन्होंने मौका दिया। हम तो भैया अपने मतलब की बात कर लें तो हमारे हिंदुस्तानी भाइयों को और बहनों को जो अमेरिका में बसे हुए हैं, इन लोगों ने बहुत मौका दिया है। देखिए, एक सीधी सी बात समझिए, बाइडन तो श्वेत है, वो अगर हिंदुस्तानियों को मौका नहीं देगा तो आप और मैं उनका क्या बिगाड़ लेंगे। लेकिन पहले दिन से उनका वादा है, I mean Democrats are liberal, पहले दिन से वादा है कि हम सबको मौका देंगे। तो हम अगर इससे बहुत खुश हैं कि इंडियन अमेरिकन्स को मौका मिला, तो हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि ये लिबरल वैल्यूज के कारण हुआ।
और डोनाल्ड ट्रंप के एडमिनिस्ट्रेशन में इतने इंडियन अमेरिकन को मौका मिलने का कोई चांस ही नहीं था। और अगर वो इस बार जीत जाते तो, तो हाइपर हाइपर नेशनलिज्म का खेल चलता, शायद कई लोगों को वो भी ठीक लगे। तो I hope this is completely clear. मेरा अगला सवाल, what is the social impact of the Indian Americans in America? Of course, तो उनका जो सामाजिक प्रभाव है वो क्या है, आबादी कितनी है वो भी बताइएगा। तो अब जैसे ही बाइडन साहब आए हैं तो मार्केट्स में तो आग लग गई है, क्योंकि बाइडेन आने वाले हैं और एक बहुत बड़ा स्टिमुलस लाने वाले हैं, तो दुनिया भर के स्टॉक बाजार आने वाली लिक्विडिटी से एडवांस में प्रभावित हो गए हैं। समझ में आया ना आपको? सेंट्रल बैंक लिक्विडिटी, उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा स्टॉक मार्केट में घूम रहा है। मतलब कितनी विडंबना है ये, लेकिन जो है वो है। फेडरल रिजर्व की जो बॉस थी मैडम जेनेट येलेन, ये अब वित्त मंत्री बन गई है अमेरिका की, ट्रेजरी सेक्रेटरी, और उन्होंने खुल के बोला है कि अमेरिका को पैंडेमिक से लड़ने के लिए बहुत बड़ा स्टिमुलस चाहिए। अब जेनेट येलेन ने बोल दिया, मतलब monetary policy and political philosophy have now merged. दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा इंसाइट मैं आपको दे रहा हूं। दुनिया के बड़े देशों में द मॉनेटरी पॉलिसी यानी मौद्रिक नीति, जो हमेशा ब्यूरोक्रेट्स बनाते हैं, सेंट्रल बैंकर्स जो एक्सपर्ट प्रोफेशनल्स होते हैं, वो सीधे सीधे जाके पॉलिटिकल पॉलिसीज के अंदर घुस गया है और मर्ज हो गया है। आप बात समझ रहे हैं? और ये अच्छा है या बुरा, ये तो अभी भैया पांच साल बाद पता चलेगा। अगर इन्फ्लेशन छत तोड़ के निकल गया तो बैठ के आप भी रोओगे, मैं भी रोऊंगा, साथ में ही रोएंगे यार। 2030 तक ये सीरीज चलने वाली है, चिंता मत करो। मजा आया ना? हाँ, एक ही शर्त पे ECONOMY CRACKER ज्वाइन करोगे तो ही है। सो माय डियर स्टूडेंट्स, एक नया स्टिमुलस आ रहा है 1.9 ट्रिलियन डॉलर्स का। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स भर भर के शेयर भारत में खरीद रहे हैं। डोमेस्टिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स भर भर के बेच नहीं रहे हैं। तो भारत में एनएसई, निफ्टी और सेंसेक्स में आग लग गई और ये अभी भयानक आगे जाएंगे, अभी तो ऐसा लग रहा है। तो if you are a stock market investor, this might be the time you may want to put in some money, but याद रखना हाईली प्राइस्ड हो गया है सब कुछ, वेरी हाई पीई हो चुका है और बहुत डिफिकल्ट। अगर ये एकदम से गिरा तो वेल दिक्कत हो सकती है। भारत के जीडीपी ग्रोथ में हमने पहले डिटेल में बात कर ली है, अगले एक साल में स्पर्ट आएगा क्योंकि बेस कम हो गया है और उसके बाद तेजी से उसका मॉडरेशन शुरू होगा। तो मेरा अगला सवाल नोट करें, what is the reason for another huge spurt in the global stock markets? दोस्तों, ये हमारे एनएसई की पिछले 10 साल की कहानी है। एनएसई निफ्टी जो है माय डियर स्टूडेंट्स, निफ्टी 50 का मतलब होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के 50 बेस्ट स्टॉक्स का सूचकांक। ये एक अरिथमेटिक एवरेज होता है, sigma W I P I upon sigma W I वाला। ये कंपनियां वहां से बाहर हो गई, ये कंपनियां अंदर आ गई। और क्या इस साल का बजट अगले 10 साल के लिए एनएसई को गति देगा? तो ये मुझे बहुत अच्छा कंपनियों का एक पूरा, किसने सबसे ज्यादा पैसा कमा के दिया, किसने सबसे ज्यादा पैसा बर्बाद किया, ये सबकी पूरी सूची, बहुत ही अच्छा बिजनेस, अ, ये आया था फाइनेंशियल एक्सप्रेस में, तो मैंने सोचा, या ये था हिंदू बिजनेस लाइन का, तो मैंने सोचा आपके साथ में शेयर करूँ। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो भारत को बड़ा अच्छा मौका मिला है अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, द मालदीव्स के साथ रिश्ते सुधारने का। भारत इन सबको अपनी कोविशील्ड वैक्सीन भेजकर, इनमें से कई जगह फ्री भी जा रही है जो कि अच्छी नीति है, जैसे भूटान वगैरह, अपना दोस्त है भूटान पहले दिनों से। India to fly out vaccine to neighbour, क्योंकि हमारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी में भारत वैक्सीन डिप्लोमेसी कर रहा है। तो हम जब कहते हैं नेबरहुड फर्स्ट, तो हम याद करते हैं सार्क को। सार्क एक भूली बिसरी याद बन के रह गया है। South Asian Association for Regional Cooperation, Dakshesh जिसको कहते थे हिंदी में, उसकी पूरी की पूरी मौत हो गई क्योंकि पाकिस्तान ने आतंकवाद छोड़ा नहीं, तो भारत ने 2015 में बोला गुड बाय और सार्क मर गया। फिर भारत ने पैरेलल में बिम्स्टेक में गति दी, बीबीआईएम में गति देने की कोशिश कर रहा है, इंडियन ओशन रिम में, लेकिन अल्टीमेटली सार्क तो सार्क है। चाइना ने मौके का फायदा उठाया, सब जगह घुसा। तो भारत की ये एक स्ट्रेटेजिक नीति है, अच्छी नीति है, और इसमें सभी देशों में भारत वैक्सीन भेज रहा है। दो बहुत इंटरेस्टिंग चीजें, चाइना ने पहले वादा किया था कि मैं वैक्सीन दूँगा, लेकिन चाइना दे नहीं पा रहा, उसके अपने दूसरे कंस्ट्रेंट्स हैं चाइना के। और पाकिस्तान ने भारत को अप्रोच ही नहीं किया वैक्सीन के लिए, इसलिए भारत पाकिस्तान को वैक्सीन दे नहीं रहा है। सरकार ने यह बोल दिया है कि हम यहां दे रहे हैं, लेकिन भारत में वैक्सीन कम नहीं होने दी जाएगी और वैक्सीन डिप्लोमेसी से रिश्ते अच्छे होंगे। हमारा अगला सवाल नोट करें, to what extent can vaccine diplomacy reinvigorate SAARC? ये सवाल बन सकता है परीक्षाओं में, हाँ ध्यान रखिएगा। जिसने CA Booster सीरीज ढंग से की उसको बहुत फायदा होगा। अब आपको गैवी बता दें तो ये सब चीजें जो हो रही हैं इसमें गैवी भी इन्वॉल्व है। Global Alliance for Vaccine and Immunization, basically Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा चलाया जाने वाला एक वैश्विक गठबंधन, और उसमें कौन-कौन शामिल हैं ये आपके सामने है। तो ये है गैवी का पूरा पूरा अलायंस, सारे देख रहे हैं आप। और इसमें इन लोगों ने पूरा इनिशिएटिव लेके, कोविड तो अभी आया है, ये ऑलरेडी दुनिया में बहुत बड़े बड़े इम्यूनाइजेशन के कार्यक्रम गैवी वाले चला चुके हैं। पैसा जो है बिल गेट्स का लगा हुआ है। तो ये है गैवी अलायंस और वर्ल्ड बैंक और इनके साथ मिलकर ये काम करते हैं। हमारा अगला सवाल नोट करें, what has been the strategic contribution of the Gavi alliance over the past few decades? दोस्तों भारत सरकार ने बड़ा अप्रत्याशित कदम उठाते हुए व्हाट्सएप को बोला, ए भाई ये तेरी प्राइवेसी पॉलिसी है ना, ये तो तू अमेरिका ले जा, हमको नहीं चाहिए, बंद कर बंद कर बंद कर, ये नई तुम्हारी निजता नीति, the privacy policy is being rejected. Normally सरकार ऐसा कभी करती नहीं है, लेकिन ये बहुत बड़ा कदम है। और मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स ने, रविशंकर प्रसाद जी का जो मंत्रालय, बड़े प्यारे व्यक्ति, हमेशा शांत बैठे, कभी चिल्लाते नहीं है, कुछ नहीं है, उन्होंने ये बोला है कि ये मैं चौदह सवाल तुझे दे रहा हूं, व्हाट्सएप से पूछा है, ये चौदह सवालों के जवाब दे दो।
और ये जो तुम एक तरफा खेल खेल रहे हो कि 8 फरवरी तक हाँ बोल दो ठाकुर, नहीं तो मैं तेरे हाथ ही काट दूंगा, तो ये भारत के 40 करोड़ लोगों को तुम डराओ मत। ऐसा तुम्हारा माई वे और दी हाईवे हम चलने नहीं देंगे यहां पे। And the government has never taken such a step earlier and it has said कि this all or nothing approach is not acceptable to India. बहुत अच्छी बात। हालांकि सरकार ने पिछले 3 सालों में स्क्रू तो बहुत कसे हैं, लोकलाइजेशन कंपलसरी किया, डेटा को यहीं स्टोर करो वगैरह वगैरह वगैरह, और उसको लेकर बिग टेक से झगड़ा चलता ही रहता भारत सरकार का। लेकिन पहली बार प्रिवेसी पॉलिसी ही उड़ा दी सरकार ने, which is I think overall a good move. हालांकि इसके मोटिवेशंस क्या हैं, इसके ट्रिगर्स क्या हैं, ये तो अभी समय के साथ पता चलेगा। तो मेरा अगला सवाल नोट करें, what could have motivated the government of India to take the stark move? Commodities market पे हमने बहुत कम बातें आज तक की हैं, ये हमारे ECONOMY CRACKER course में तो हम बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से पढ़ाने वाले हैं सारी चीजें, लेकिन मैंने सोचा ये खबर अच्छी है तो आपको बता दूं। देखिए 2020 जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में दुनिया भर की जो कमोडिटीज हैं, जिसमें पूरा एनर्जी कॉम्प्लेक्स आ गया, बेस मेटल्स आ गया और गोल्ड आ गया, उनकी बहुत पिटाई हुई थी इनिशियली। गोल्ड बहुत तेजी से बढ़ा क्योंकि गोल्ड को हमेशा सेफ हेवन असेट कहते हैं। हेवन, हाँ हेवन, हेवन नहीं, हालांकि हेवन हेवन ही होता है। और गोल्ड अब इसके आगे बहुत ज्यादा बढ़ेगा, इसकी उम्मीद इसलिए कम है क्योंकि अगर इकोनॉमीज पिकअप कर गई तो गोल्ड के बढ़ने का कोई कारण ही नहीं है। गोल्ड हमेशा तकलीफ में बढ़ता है। फिलहाल पैसा बहुत सस्ता है, अमेरिका के रियल यील्ड ऑन बॉन्ड्स बहुत कम है और डॉलर कमजोर ही रहना है। इतना छापोगे तो अल्टीमेटली कमजोर तो होगा ही ना, और इसलिए गोल्ड एकदम से गिरेगा नहीं, लेकिन अब बहुत बढ़ने का समय गया। बाकी की कमोडिटीज भी 2020 में रिकवर कर, 21 में रिकवर सेकंड हाफ में कर जाएंगी, ऐसा कह रहे हैं। तो मेरा अगला सवाल नोट करें, explain the basic dynamics of the global commodities market. क्या-क्या हिस्से हैं, सिर्फ एक बार पढ़ के कुछ जवाब देने की कोशिश करना। लंबी चौड़ी पॉलिटिकल लड़ाई बहुत सारे मुद्दों पे चल रही है। एक तरफ कांग्रेस पार्टी, राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, 100-200 पत्रकार बैठे हुए हैं कमरे में, वो सवाल ले रहे हैं, जवाब कर रहे हैं वगैरह वगैरह, मतलब सवाल पूछे जा रहे हैं, वो जवाब दिए जा रहे हैं। पैरेलल में बीजेपी ने उन पर बहुत तगड़ा हमला किया कि ये तो सब राजनीतिकरण कर रहे हैं, ये तो चाहते ही नहीं है कि ये किसानों के साथ की बातचीत हमारी सुलझ जाए, ये तो चाहते ही हैं कि कानून खत्म हो जाए। फिर उन्होंने कहा ये है कौन, फिर उन्होंने कहा तू कौन, तो उन्होंने कहा मैं, ये तू कौन। ये काफी ट्विटर पे लड़ाइयां बहुत ही खतरनाक चलती हैं, आधा ट्विटर चल ही भारत से रहा है। पैरेलल में जो 3 सदस्य हैं, क्योंकि एक ने तो एक्सक्यूज कर लिया खुद को, सुप्रीम कोर्ट की नॉमिनेटेड कमेटी के, उन्होंने आगे बढ़ के बोला है कि हम बात करेंगे, फार्मर्स को कन्विंस करेंगे, उनको बताएंगे इसके लाभ क्या है। फिर वहां सुप्रीम कोर्ट में हरीश साल्वे जी ने कहा कि भाई इनके पास क्या जुडिशियल पावर है, तो सीजीआई बोबड़े साहब ने कहा इनको कोई जुडिशियल पावर नहीं दिए गए, ये तो एडवाइजरी कमेटी है, और ये क्या बताते हैं हम सुन तो लें एक बार, इनको फार्मर्स से मिलने तो दो एक बार। पैरेलल में वो अरुणाचल वाला जो गांव का मुद्दा था उसके फोटो सामने आ गए। तो बड़ा घमासान राजनीति में मचा हुआ है और उसके बावजूद देश तो चलता ही रहता है, ऐसा थोड़ी कि देश चलना रुक जाएगा।
जूजारे हरीश आंध्र प्रदेश से जुड़ रहे हैं, थैंक यू, आपने बहुत ही प्यारा testimonial लिखा है। ऐसा लगता है कि इनको समुंदर की लहरों से बड़ा प्यार है, वो तो हमको भी है भैया, तो कभी आपके साथ ही घूमने निकल जाएंगे। थैंक यू सो मच। और पढ़िएगा दोस्तों, अच्छा लगता है इस तरह की प्यारी प्यारी बातें, हजारों लोग लिखते रहते हैं, हम इनमें से कुछ फीचर करते हैं। Thank you so much, thank you. दोस्तों अब हम पांच मिनट में सेशन को समाप्त करेंगे। आज का सेशन लंबा हो गया, कल आया नहीं था, मैंने सोचा बहुत सारी चीजें एक साथ ले लेता हूं। नॉर्मली पच्चीस मिनट का होता है सेशन। भारत में फाइनली रशिया का एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ सिस्टम आ रहा है, समय आ गया है। ये एक बड़ा स्ट्रेटेजिक एयर डिफेंस सिस्टम है भारत का, भारत के लिए, जिसमें bombers, jets, spy plane, missile, drone लगभग चार सौ किलोमीटर दूर से आइडेंटिफाई करके बूम ये उड़ा देगा, इसकी मिसाइल जाएगी उड़ा देगी उसको। इससे कम दूरी के हमारे पास ऑलरेडी सिस्टम्स हैं, लेकिन ये हमारे पूरे एरिया को पाकिस्तान और चाइना दोनों से सुरक्षित रखने के लिए एस फोर हंड्रेड खरीदा गया है। ये रशिया का सबसे एडवांस सिस्टम है। चालीस हजार करोड़ की डील हुई थी तीन साल पहले। अमेरिका ने तभी चेतावनी दे दी थी कि आप रशिया से ये सब खरीदोगे, टर्की को भी दी थी, भारत को भी दी थी, तो आप पे सैंक्शंस लगेंगे। भारत ने बोला मेरी स्थिति दोनों तरफ से टू फ्रंट में इतनी विकट है कि you have to give me a national security waiver. Biden दे भी देंगे, नहीं लगाएंगे भारत पे सैंक्शन, अभी वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, भारत भी अफोर्ड नहीं कर सकता है। ये एक बहुत ही प्यारा इन्फोग्राफिक है जो ये बताता है कि भारत के पास अभी ये एस फोर हंड्रेड कैसे काम करेगा पाकिस्तान और चीन के खिलाफ, और हमारे पास जो थिएटर मिसाइल डिफेंस है कि दूसरे लोग हम पे क्रूज मिसाइल्स या बैलिस्टिक मिसाइल छोड़ेंगे तो शॉर्ट रेंज में इसराइल का स्पाइडर है, मीडियम और शॉर्ट रेंज में भारत का अपना आकाश है, बहुत शानदार मिसाइल है। मीडियम रेंज में इसराइल और भारत डीआरडीओ का बराक एट है, और लॉन्ग रेंज में एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ जिसकी हमने अभी बात की। इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, एग्जाम के लिए आपके लिए यूजफुल हो सकता है। मेरा अगला सवाल नोट करें, what is the overall air defence, air और other missile defence systems deployed by India? परीक्षा में पूछते हैं। अब ये नई कहानी है, हम कल आपके साथ बात करेंगे। एक और क्वाड था और एक और अब ये ट्राइलैटरल आ गया, बिल्कुल ही नया डेवलपमेंट है। दोस्तों हमारे सब्सक्रिप्शन courses भी सारे ऑन हैं, CA Booster Premium और Power of 10, ये पूरे कंटिन्यूसली चलते रहते हैं। आप जरूर जरूर इनकी जानकारी लीजिए। अगर आपको बंडल में चाहिए तो जैसा मैंने आपको बताया ECONOMY CRACKER COMBO में छह महीने के बंडल्स भी अवेलेबल है। सारी जानकारी के लिए आपके लिए जो बेस्ट हो वो आप चूज करें। सैकड़ों बच्चों ने ऑलरेडी इसको परचेज किया एनुअल compilation को, बहुत बहुत इसकी तारीफ हो रही है, बहुत बढ़िया compilation है। मेक द मोस्ट लीजिए और पढ़ना शुरू कीजिए। अंकुश जैन अमृतसर से जुड़ रहे हैं, इतने सारे testimonial आए, आज हमने तीन ले लिए हैं और बच्चे भी भेजें, कल फिर से हम लेंगे। और आपने बहुत प्यारी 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 बातें यहाँ पर लिखी हैं, तो अमृतसर से इतना प्यार भरा संदेश, thank you, God bless you. पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। बच्चों उसको पूरा पढ़ लीजिएगा, लोगों के दिल के उद्गार होते हैं, अब हम पूरा पढ़ नहीं सकते, इतना समय नहीं रहता है, इसलिए बेसिक बता देते हैं और लोगों को धन्यवाद कर देते हैं। टीम की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। आज के हमारे दोनों एडिट्स बहुत ही प्यारे हैं। पहला एडिट यह है कि हमें मास मैन्युफैक्चरिंग जल्दी से जल्दी करनी पड़ेगी, India's economic future by Nirvikar Singh, तभी ज्यादा से ज्यादा जॉब्स क्रिएट होंगे।
दूसरा, ये जो किसान आंदोलन हो रहा है इसके पीछे का सबसे बड़ा पॉलिटिकल इकोनॉमी का स्ट्रक्चरल कारण क्या है? एमएसपी एमएसपी सब छोड़ो, तकनीकी स्ट्रक्चरल कारण क्या है वो हमें समझाएंगे नीलांजन सरकार। बहुत प्यारा एडिट है। मैं कोशिश करता हूं कि बेस्ट थिंकर्स और राइटर्स के व्यूज आप तक लाऊं, बाकी आप पढ़ेंगे तभी फायदा होगा। अब ये कैसे पढ़ेंगे? पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ेंगे और कैसे पढ़ेंगे? तो भैया गाने बजाने की बात हो रही थी और इतने सारे गाने लोगों ने सजेस्ट कर दिए कि सर बॉलीवुड के हमको कौन कौन से गाने पसंद है। अब आज तो समय ही नहीं बचा, नहीं तो हम जरूर आपके साथ दो चार गाने गुनगुना देते। तो एक भाई ने लिखा है, विजय भूषण त्यागी जी ने, रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, ये इनको पसंद है। कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के, बहुत खूबसूरत गीत है। ओ राही ओ राही ओ राही ओ राही, बहुत खूबसूरत गीत है। कभी भी आप डीमोटिवेट हो इस गीत को सुन लेना, जोश आ जाएगा, थोड़ी देर के लिए सही आ जरूर जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको सेशन अच्छा लगा। ECONOMY CRACKER जरूर जरूर एनरोल करें। पहली बैच 8 फरवरी से शुरू हो रही है। मेरी तरफ से आज इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।